प्रश्टाचार दूर करेंगे वगारा भारत रिश्वत्खोरी में अब पहले नंबर की तरह भी बढ़ रहा है आप सभी को मबारक बाद आज इस मौदू पर बोलने की जोरत इसले हुई क्योंकि हाल ही में डीडिपी आई को 40,000 की रिश्वत लेते हुए रासत में लिया है भले आज भी RTO, income tax, सरकारी अस्पताल और बेलगाम कर्पोरेशन में क्या अंगामा हो रहा है सभी देख सकते हैं रिश्वत खोरी की दास्तान बयान करने वाली फाइल ही गयब होगी कहा जा रहा है एक और खबर की मताबिक इतला ये भी हसील है कि नकली शराब भी किसी वजीर के जेरे मातेहत बेची जाती है हाल ही में लाखों की शराब गोवा बनाउट की पकड़ी गई दरसल ये शराब गोवा की नहीं बल की यहीं कई अतराब में बनने की वाद कही जाने है सरकारी तोर पर रिश्वत एक रस्म है जिसे मुकम्मल किये बगएर आपकी मन्नत पूरी हो जी नहीं सकती अब जब जुर्म भी सरकारी लिवादा होड़ने लगे तो क्या कह सकते हैं स्कूल में बच्चे के दाखले से ही रिश्वत देना पड़ता है और इस मर्ज में तमाम अफसर मुलोविस हैं अब तालीम के मैदान में रिश्वत की जड़ें किस गहराई तक पहुंच चुकी है इस पर बहस मबासक किये जा रहे लेकिन ये मर्ज बहुत पुराना है कई स्कूलों में तो अंडर्स्टेंडिंग से चुटियां असातिजा उस्तादों की जानिब से ली जाती हैं एक दूसरे के हाजरी और फिर हेड मास्टर भी इसमें शरीक रहता है हमाम में सबनंगी की तरह अब पुलिस मौकमा लीजिये या दिगर सरकारी कोई भी दफ्तर जहां पर रिशुवत के बगार आप किसी काम को पूरा होने की उम्मीद ही नहीं कर सकते अब वैसे भी तालीम इशोबान नोट चापने की मशीन हो चुका है बैतरासातीजाओं को नवाजा जाता है अब यहाँ भी जो सही में बैतरीन खिटमावत अंजाम देते हैं उन्हें फैरिस सबारी कर दिया जाता है और कुछ ले देकर नाकावी लोगों को बैतरासातीजा का एलान दिया जाता है इसा बारहा का जाता है इल्दामाद भी लगाए जाए जो और पिछले कहीं सालों से जारी है अब तो रिश्वत मांगना या ना देने पर काम ना करना इसे बुरा नहीं समझा जारा कहीं अंग्रिजी मेडियम के स्कूलों में मैस दाखले के लिए लाग और रोपे डोनिशन दे जाते हैं और ना सिर्फ दिया जाता है बलकि उसमें भी मुकाबले लग जाता है याने जादा देने वाले बच्चे का दाखला किया जाता है और इसके लिए एजेंट है और कुछ एजेंट फरजी भी है शेहर में अलग अलग जगों पर पाई जाते हैं आगे दूला प उपर की मलाई भी आप प्रसाद या तबर्रुक समझ कर हजन कर जाते हैं आप सही में समाज का हिस्सा बन चुके हैं क्योंकि आपके पास उपर की कमाई होगी तभी तो आप अपने स्टैडर अफ लीविंग को हाई कर सकते हैं और जब तक महेंगी चमचमाती गाड़ी बंगल जेब पर है आपकी जेब खाली है तो बराय महरवानी आप कातार से पीछे खड़े हो जाईए आपको रिष्टेदार भी दावत में मदू करने पर सोच रहें क्योंकि आप खाली है रिष्ट खोरी से इंसान का स्टेटस बढ़ जाता है खर बड़े-बड़े लोगों के बा बड़े तो बैंक वाले गरों के सामने इज़त उचालने पर आमादा हो जाते हैं गरीब किसान दरखतों की टहनियों पर फांसी लगा कर जूलने पर मजबूर हो जाता है और चोर रिष्ट खोर लोगों के करजे सरकार माफ कर देती है भारत में आए दिन अर्वो खर्वो क गोटा लाकर चूना लगा कर समाज माशरे में शराफत का नकाब ओड़कर इज़तदार बनकर घुमते रहे लेकिन गरीब का कोई पुरसाने हाल नहीं होता अंजुम नहवर का शेर है कि जिनके आंगर में अमीरी का शेजर लगता है उनका ह्रैव जमाने को हुनर लगता है अगर आप डाको हैं लुच्चे हैं चोर हैं जो भी हैं अगर अमीर हैं तो आपके सोसाइटी में एक स्टेटस है आपकी इज़त है आपके मशोरे कबूल भी किया जाएंगे अगर आप गरीब हैं भले आप कितना ही तक्वा या परेजगार है आपकी कोई इज़त नहीं औ मतलब रिश्वत खोरी से निकल कर बात और भी आगे बढ़ जाती है और जब हुकुमत में लोग वजीर बन जाते हैं तो रिश्वत फिर अपना साइज और भी बढ़ा कर लेती हैं यहां तो लाखों में बात खोका, पेटी जैसे अलफाजों की इजाद यही से होने लगती है सरकारी दफ्तरों में रिश्वत लेने देने के तरीके में अजीब होते हैं चाई की दुकान, ओफिस बॉय, आपने अगर काला बजार फिल्म देखी होगी तो उसमें आपने देखा होगा कि कितने चमचे शकर, यानि कितने रुपे देना है, ट्राफिक पुलिस भी स्कूल की पर्मिशन लेना है, या तो स्कूल का रिनिवेशन, टीचर्स का तबादला, असातिजाओं का अजाज, इन सभी में रुपियों के बेगार काम नहीं हो सकता है, अब इन सभी का कोई तो कोई मुक्या होता है, और जितना रिश्वत खोर बास होता है, उतनी ही रिश्वत खोरी में आगा रहते हैं, अब यह मर्ज हद से आगे बढ़ चुका है, एकात कोई DDPI जैसा फ़ल्स भी जाता है, तो कोई फर्ख नहीं पड़ता, कुछ दिनों के लिए सस्पेड रहता है, फिर उसी अपने कारवार को दुगनी कुवत के साथ शुरू करता है, और यह भी अजीब है कि दुबारा कहां नोकरी करना है, इसके लिए विरिश्वत देकर नोकरी पर रुजू कर दिया जाता है, ब्रश्टाचार काहना तो बहुत आसान है, फिर अनानी अंबानी मोदी सरकार के हो या इसके पहली की सरकार के हो, फिर आना अप सरान से लेकर चक्रासी तक ये रुखने वाला अमल नहीं है, क्योंकि आगे दूला है तो पीछे चोरों की बारात है, आज का मूज़ू कैसा लगा, इस पर जरूर कमेंट करें। जान बचाने वाला चष्मा साबीत हो सकता है, का जार। इने मुबारबाद दी जा लिया करनाटक में इस तरह की इजात करने वाली ये पहली तलबा उताये जा रहा है बेलगाम करपोरेशन से फाइल गायब होने का मामिले को संजीतगी से लेते हुए सेक्रेटरी उमा बेटगेरी की फर्यात वान मार्केट पुलिस थाने की जाने उसे नोटीस सर्वक की गई थी लेकिन मेर के घरवालों ने इसे लेने से इंकार किया लिहाज अब इस नोटीस को मेर शोबा स्वामनाचे के घर पर चस्पा किया गया फाइल गुमशुदा होने की फर्याद दर्च की गई है लियाज़ा इसके कानूनी कारवाई का हिस्सा मानते होए तैकीकी आमल को मकमल करने के लिए पुलिस ठाने में हाजिर होना ज़रूरी कहा गया ता लिहाज अधिगर कार्परेटर ने ठाने में हाजिरी दिये इसा बताए गया खबरों का सिलतला यूँ ही चलता रहा देखते रहे त्याहतनू शुक्रिया लाहाफीज